अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे sunrise pudding. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो sunrise pudding बनाने के लिए लेंगे हम fruit cocktail 850 ग्राम, दो सेब लेंगे, 150 ग्राम अंगूर, kiwi लेंगे एक गार्निशिंग के लिए। तो चलिए सबसे पहले अब हम fruit cocktail का टिन ओपन कर लेंगे। टिन ओपन कर लेने के बाद में अब हम इसको छान लेंगे, यानी कि सिरप और fruit cocktail बिल्कुल अलग अलग कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्स फ्रूट और सिरप को बिल्कुल अलग कर लेना है। तो ये सिरप को हम यूज़ नहीं करेंगे, बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है सिरप को। और मिक्स फ्रूट को हम छोटे छोटे पीसेस में काट के रख लेंगे। अब हम एक क्रीम का मिक्सचर बना लेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम खोआ 100 ग्राम, 200 ग्राम क्रीम, condensed milk add करेंगे 200 ग्राम। ये 400 ग्राम का टिन है तो इसमें से हम आधा ऐड करेंगे, यानी कि 200 ग्राम condensed milk, 2 tablespoon शक्कर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी हो जाना जब तक हम इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ सेब, दो सेब कटे हुए ऐड करेंगे। तो सेब का हम पहले छिलका निकाल लेंगे और इसके बाद में इसके छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें ऐड करेंगे। अंगूर ऐड कर लेंगे। अब 150 ग्राम अंगूर है तो अंगूर के भी हम छोटे छोटे पीसेस करके ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स में लेंगे हम काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, अंजीर। तो ये सब चीज़ें ऐड कर लेंगे हम, बिल्कुल थोड़ा सा ऐड करेंगे, बाकी का हम गार्निशिंग के लिए रख लेंगे। अब हम mix fruit cocktail add कर लेंगे। इसको भी छोटे छोटे पीसेस में कर लेना है, इसके बाद में इसमें ऐड कर लेंगे। ये सारी चीज़ें ऐड कर लेने के बाद में अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिलाने के बाद में हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो जब सर्व करने के वक्त हम इसके ऊपर sponge cake रखेंगे। 500 ग्राम sponge cake लेंगे। अब हम इसको स्क्वायर शेप में काट लेंगे। अगर आप लोग चाहे तो स्क्वायर शेप में नहीं तो फिर इसको गोल शेप में भी रख दे सकते।
तो इस तरह से कर लेना है, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह से कर लेंगे। अब हम इसको स्क्वायर शेप दे देंगे इस तरह से। अगर आप लोग ये नहीं करना चाह रहे हैं तो गोल शेप में भी रख दे सकते, जैसा आप लोग चाहें उस तरह से इसको छोटे पीसेस में या फिर बड़े पीसेस में भी असेंबल करके रख ले सकते हैं, आप लोगों की मर्ज़ी के हिसाब से। स्पॉन्ज केक काट लेने के बाद में अब हम इसको असेंबल कर लेंगे। तो सबसे पहले अब हमें कोई भी खुली ट्रे वगैरह में इसको फ्रूट क्रीम जो हमने बना के रेडी कर लिया था वो ऐड कर लेंगे। फ्रूट क्रीम ऐड कर लेने के बाद में अब हम स्पॉन्ज केक रख देंगे, इस तरह से रख देंगे। तो इस तरह से हम केक रखने के बाद में इसको थोड़ा सा दबाएंगे, हल्का सा दबाएंगे, ज़्यादा नहीं, ताकि इसके अंदर फ्रूट क्रीम का जो फ्लेवर है स्पॉन्ज केक के अंदर आ जाना। अब हम mixed fruit juice लेंगे केक के ऊपर डालने के लिए, इस तरह से डाल देंगे। दो से तीन tablespoon ऐड करेंगे। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से भी फ्रूट जूस ऐड कर ले सकते। अब हम mixed fruit jam लगाएंगे इस तरह से। जैम लगाने के बाद में अब हम स्पॉन्ज केक के ऊपर रखेंगे आइसक्रीम ब्रिक। एक लीटर का ब्रिक रखेंगे हम। Vanilla flavour का आइसक्रीम लेंगे। तो इस तरह से हम आइसक्रीम रख देंगे और इसके बाद में अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा शहद डालेंगे, थोड़ा सा rooh afza, dry fruits add कर लेंगे, काजू, बादाम, पिस्ता, अंजीर, अखरोट। तो ड्राई फ्रूट्स भी आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले सकते। kiwi के स्लाइसेस रखेंगे। अब ये sunrise pudding बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो घर पे जब भी दावत हो आप लोग इस sunrise pudding की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।